अबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुटा से सिर्फ पाँच किलुमेटर की दूरी पाथ अट कार्गो एरपोर्ट रोड गेटेट कम्यूनिटी वाटर पाइपलाइन ड्रेनेज एलेक्टरिसिटी बीटी रोड से आरास्ता हम डिये अप्रूव ले आउट आपके तसवर से भी स्यादा खुबसूरत और सहलत मन वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माखौल में अब बनाएं अपना खुद का घर प्लॉड खरी दें रिजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें हमारी अक्सरियत नमाजे तो अदा किरती है लेकिन नमाज के फरायद वाजिबात की तरफ तबज्जे नहीं देती उसके सबब में होता यह है कि उनकी नमाजें अदा नहीं होती अजर से महरूम रह जाते हैं आज की इस मुटसर वीडियो में हम नमाज है उसकी तरफ अवाम की तवज्जे को मञजूल करwाना चाहते हैं होता यह है के नमाजें जनाजामी जब इमाम साफ अल्लाहो अक्बर कहते हैं तो बाज मुश्चरी खाहरे रहते हैं ऐल्लाहो अक्बर से आल्लाव अबर के अलफाथ अदा करते। जुबान से मुखती को भी इमाम साब के तक्बीर-ताहिमा कहने के भाद आल्लाव हुआबर कहना है और कम से कम अथनी आवाज ने अल्लाव अथच कहना है कि उसके अलफाज वो खुद सुन ले जब जब यानी चार मरतबा इमाम साथ अल्लोह अक्बर कहें तो मुखती भी इमाम साथ के साथ अल्लोह अक्बर वो कहें ऐसा कहना उस पर वाजिब है और नमाज जनाजा में जो कुछ पढ़ा जाता है असकारी नमाज वो सब सुन्त है ओमन लोग इस से गाफिल है करते ये हैं कि इमाम साथ ने कहा अल्लाह अक्बर हाथ उठाए और फिर बांग लिए और जब जब इमाम साथ ने अल्लाह अक्बर कहा तो बाज नादान अपने चेरे को आस्मान की तरफ उठाते रहते है ये बे असल अमल है आस्मान की तरफ चेरे को उठाना या मुंडी को उठाना अल्लाह अक्बर कहना ये वाजिब है इमाम साथ के अल्लाह अक्बर के कहने के साथ ही मुटदी को भी अल्लाह अक्बर कहना है पहली मरतबा जब इमाम साहब अल्लाहु अक्बर कहें मुफदी भी आहिस्ता से अल्लाहु अक्बर कहें और सना पुड़ें दूसरी मरतबा जब इमाम साहब अल्लाहु अक्बर कहें मुफदी भी अल्लाहु अक्बर कहें दुरूद इपलाहीम पुड़ें तीसरी मरतबा जब इमाम साहब अल्लाहु अक्बर कहें तो मुफदी भी अल्लाहु अक्बर कहें फिर मैयत के लिए मखर्द की दूआ करें चौती मरतबा जब इमाम साहब अल्लाहु अक्बर कहें तो मुफदी भी अल्लाहु अक्बर कहें और इमाम साब के हाथ छोड़ते ही मुफदी भी दोनों हाथों को छोड़ दे इसके बाद इमाम साब दहने और बाएं सलाम फिरेंगे यहां पर भी उमन अलगती रहती है कि मुफदीयों की अक्सरियत इमाम साब के दहने और बाएं सलाम फिरने तक अपने दोनों हाथों को बांदी रखते है जहां पढ़ना है वहां हाथ बांदना है और जहां पढ़ना नहीं है वहां हाथ बांदना नहीं है इसलिए चोहती तक्बीर के बाद कुछ पढ़ना नहीं है इसलिए हाथ छोड़ देना है اور امام صاحب نے دہنی جانی جب السلام علیکم و رحمت اللہ کہا تو ان کی اختدام یہ ہے हم بھی السلام علیکم و رحمت اللہ دہنی جانی اور بائیں جانی جب انہوں نے کہا السلام علیکم و رحمت اللہ تو بائیں جانی اپنے چεبے کو بھیریں اس وقت میں اپنی نگاہوں کو اپنے کنہوں پر رکھیں اور دل میں یہ نیت کریں कि हाजरीने नमाज जनाज़ा, देहने और बाएं जानिब के तमाम हाजरीन और देहने और बाएं जानिब के तमाम फरिष्टों पर सलाम हो जो लोग नमाज जनाज़ा में सिर्फ खामोश ठेहरे रहते हैं अल्ला हुआ अक्बर नहीं कहते हैं यानि इमान की इखिदाक में वो चार मरतबा अल्लाहु अक्बर नहीं कहें तो उनकी नमाज जनाजा अदा नहीं होती है इसलिए इस बात को पूरी तवज्जे के साथ जहें में रखें अगर असकार नमाज याद नहीं है यानि सना याद नहीं है दुरूद इबराहीम याद नहीं है या मगफरत मयत की जो दूआ हैं वो याद नहीं है और किसी नहीं पड़ा है बाजुद इसके अगर वो शरीक जमात है और चार मरतबा इमाम की इहत्दा में अल्लाहु अक्बर, अल्लाहु अक्बर, अल्लाहु अक्बर की तक्मीन कर ली और इमाम के साथ उसने सलाम फिर लिया तो बाजीब तो अदा हो गया तरक सुन्त का उसके उपर सिब गुना रहे हैं